हालो डियर फ्रेंट्स दिस देवाशी शनाई वेलकम यूल तो माई चैनल स्टाटिस्टिक्स कुरियोसिटी फ्रेंट्स आज हम सॉल्व करेंगे टू रेस टू दी पावर टू फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट का एक निमेरिकल ठीक है तो इसको स्टार्ट करने से पहले मैंन टू रेस टू दी पावर टू फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट पर एक वीडियो बनाई थी कुछ समय पहले कुछ महीने हो गए उसको और उस वीडियो पर काफी अच्छा रेस्पॉन्स आया और उसके कमेंट सेक्शन में कही सारे स्टुडेंट्स ने सजेस्ट किया कि मैं निमेरिकल पर एक अलग से वीडियो बनाऊं तो वही ट्राइ किया है मैंने तो इस निमेरिकल को करने से पहले जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज उसको पहले देख लीजिए और उस वीडियो का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो प्लीज पहले उस वीडियो को देखिए और इस निमेरिकल को सॉल्व करेंगे और इसको देखिएगा तो अच्छे समझ में आयागा कोंकि कॉंसेप्ट में वहां समझा चुका हूं यहां मैं स्टेप्स ऑफ केल्कुलेशन पर ज्यादा फोकस करूंगा जो थेयोर्टिक मैं कह रहा है कि एक वी हैव प्लान डैट मींस इक डिजाइन कंड़क्ट की गई एंड देन टूरेश्टी पावर टू फेक्टरिल एक्सपेरिमेंट की फॉर्म में की गई और सी आडी की फॉर्म में सी आडी अब बेसिकली मैं आपको जाता तो नहीं बट हां थोड़ा सा चाहिए आटिकरश करें ऐक्से संदूरेश्टी बेसिक अंट प्ले यॉर्म म Penis के शी बेसिकली एन करता है एक यसी पहर्म कर्थ इस मेंसिर यौनी डिशाइन क harbor क्रुपिंग नहीं होती केक्वल और केक्वब्र ट्रीट्मेंट्स को अप्लाई किया जाता है सीधे सीधे ओके तो यहां जो कॉश्चन हम डिसकस कर रहे हैं सी आइडी पर बेस्ड है ओके चलिए तो है क्या मुझे तो डिजाइन को एनलाइज करना है तो क्या स्टेप्स रहते हैं किस तरह से सॉल्व करते हैं तो देखिए ध्यान से तो सबसे पहला जो step हमारे पास रहेगा वो रहेगा treatment combinations के observations को अलग-अलग कर लेना तो basically हमारे पास जो treatment combinations हैं जो treatment combinations हैं वो हमारे पास two days to the power two factorial experiment में चार treatment combinations होते हैं है ना तो एक तो है ये one a, b और a, b ओके इनका क्या meaning है क्या है उसके लिए प्लीज आप पिछली वीडियो जरूर देख लीजेगा ठीक है मैं वहां discuss कर चुका हूँ तो ये हैं और इनके corresponding observations जो मुझे दे रखे है तो देखिए one का एक 20 ये है 20 और one का 17 है और 19 है अब a का देखिए 28 then 24 then 24 ओके बी का देखिए 11 फिर 15 और फिर 10 ओके अब देखिए a, b का 23 22 और 21 ओके आप यहां देख सकते हैं कि हर treatment combination यहां पर आप क्या देख सकते हैं कि जितने भी treatment combinations है जो इच treatment combination है हमारे पास combination जो है वह basically replicate किया गया है apply किया गया है तब repeat किया गया है तीन बार है ना हर एक के तीन observation आपको मिल रहे हैं तो small r होते है number of applications उसकी value हो गई 3 ठीक है तो small r की value 3 हो गई अब देखे तो पहला step तो यह होता है दूसरा step है हमें इनके total calculate कर लेने हैं अब मैंने यहां पर यह लिख दी चलिए तो यहां लिख लेता हूं total ठीक है तो total मतलब इन सब को plus करके तो 20 plus 17 plus 19 तो यह आपका आगया 56 और 28 24 24 यह आपका आगया 76 इन तीनों को plus किया यह आपका आगया 36 इन तीनों को plus किया यह आपका आगया 66 ओके और यह grand total इसका आ गया 234 इसको capital T और कुछ बुक्स में इसको capital G से denote करते हैं अब मैं जड़ा इनकी notation से एक बार recall करा दूँ आपको तो जो total होता है हर treatment का उसे इस वाले sign से denote करते हैं इसकी value हमारी 56 हो गई इसकी value हमारी 76 हो गई इसकी value हमारी 36 हो गई इसकी value हमारी 66 यह basically a का effect है यह b का और यह a b का और थोड़ा और मैं और बता दूँ short में तो यहां मारे पास दो treatment है न a और भी है इनको दो अलग अलग लेवल पर apply किया गया है तो यह हो गया 2 raise to the power 2 factorial experiment हो गया है ना दो अलग अलग लेवल है इनके a0 a1 b0 b1 तो मैं फिर से recommend करूंगा कि पहले आप इसकी basic theory समझने के लिए पिछली वीडियो देख लें इसके बाद इदर आएं चलिए आगे बढ़ते हैं तो एक तरीके से क्या हो गया पहला step हो गया हमारा treatment combinations के total लिखना ठी step मैं जो discuss करेंगे दूसरा step वो है basically sum of squares calculate करने हैं तो sum of square calculate करने के कई तरीके हैं पर जो सबसे आसान तरीका है वो है cf find कर लो सबसे पहले cf cf की full form होती है correction factor अलाकि full form इसका कुछ करना नहीं है खेर यह होती है correction factor और इसका formula होता है capital T square divided by capital N जो की यहां पर हमारा इसको आप कह सकते हो 4R 4 times कितनी replicates हैं तो यह तो हो गया 234 square divided by 4 times small r3 replicate किया गया है तो यह हो जाएगा 12 यह solve करोगे मैंने अपने पास 4 solve करके रखा हुआ है तो यह आ गया 4563 ओके यह solve करके 4563 आ गया यह हो गया cf next step आपका होता है RSS calculate करना यह है raw sum of squares क्या है यह raw sum of squares है ठीक है इसको इसका यह simple सा फंडा है जितने भी observations है numerical में जितने भी observations है उन सब का square करो और plus कर दो जितने भी observations है say xij उन सब का sum करो oh sorry square करो and then sum करो उनका तो आपको करना क्या है यह 20 का square plus 23 का square plus 24 का square plus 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 इधर 10 17 19 का square plus करते जाना है और यह finally solve plus square square plus करते करते यह आएगा 4886 okay तो अब fourth step आपका है total sum of square calculate करने का fourth step तो total sum of square का formula रहता है अपना raw sum of square minus cf तो यह हमारा आया 4886 minus cf हमारा आया 4563 इसको minus कर दो तो यह आपका बच गया 323 ठीक है तो पहला step हो गया आपका यह है ना दूसरा step यह हो गया अनुवा टेविल बनाने के लिए ठीक है तो उसके लिए मैं क्या करूंगा यह हो गए चारों step अब मुझे sum of square calculate करने के लिए जो मेरा जो सबसे आसान तरीका है factory experiment में वह है yates method सबसे effective और सबसे easy तरीका है sum of square calculate करने का बचे हुए यह वाले sum of square से ना यह वाले sum of square total sum of square हम find कर चुके है अभी यह ठीक है तो देखिए तो सबसे पहले तो हमें क्या कर लेना है total response है उन्हें लिख लेना है इनको लिख लिया अब क्या करना है अब इनको plus करना है ठीक है तो कैसे कैसे to last करना है क्या तरीका है plus करने का में बात के दो plus करने और उन्हें ओपर लिख लेना हैै् तो fifty-six plus Wallace 76 ओर 36 plus 66 क्या का मैंने पहले 2 प्लस करने बात के 2 प्लस करने फिर दूसरे मैं से पहला – करना है पहले दो में और बात के दो में भी दूसरे मैं से – करना है that means 76 minus 56 66 minus 36 ठीक है यह तरीका है तो 56 plus 76 यह आगया आपका 132 36 plus 66 यह आपका आगया 102 और 76 minus 56 यह आगया आपका 20 और यह आगया आपका 30 ओके यह आपका पहला कॉलम हो गया दूसरे कॉलम में इसी स्टेप को रिपीट कर दीजिए that means पहले 2 को प्लस that means 132 plus 102 बात के 2 को प्लस that means 20 plus 30 ऐसी दूसरे में से पहला minus negative में आ सकता है यह है ना उसकी चिंता मत कीजिएगा और 30 minus 20 30 minus 20 इनको प्लस किया तो यह आगया 234 इनको प्लस किया यह आगया 50 इनको माइनस किया तो negative 30 और इन्हें माइनस किया तो यह आगया 10 ओके अब next है हमारा कॉलम डिवीजर का तो डिवीजर मेरे पास होता है basically 4 times R ठीक है 4 मतलब चार्ट हीट्मेंट कॉम्बिनेशन यही वो 1, A, B, A, B और R मतलब number of replicates तो यह चीज 12 है यह चीज 12 ही है हर एक कॉलम के लिए ठीक है डिवीजर अब sum of squares तो sum of squares का formula basically मैं यहां लिख देता हूँ जो formula है वो है sum of square का जो formula है वो यह है कि जो भी total आया है वो उसका square करो और divided by divisor यह formula है ठीक है तो total मतलब इसको capital letter से denote करते है तो यह basically इसको अगर मुझे A के लिए calculate करना है तो यह हो जाएगा A square divided by 4R और यह क्या चीज़ है यह यह वाले column है यह यह है यह ठीक है आप कह सकते हो कि capital A तो है 50 और capital B है minus 30 और capital A B है 10 ठीक है और यह 234 to overall total है तो इसका square करके और आप divided by 12 कर दोगे तो यह तो CF आ जाएगा आपका ठीक है और इधर आप 50 का square करिए और divided by 12 करिए 50 का square divided by 12 तो यह आजाएगा आपका solve होकर 208.33 ऐसे इधर कर दीजे आप minus के 30 का square divided by 12 तो यह आपका आगया 75 ज़र कर दीजे आप 10 का square divided by 12 तो यह आगया 8.33 ठीक है यह rounded of two second place है सारे numbers यह आपका कहलाएगा sum of square due to A यह आपका कहलाएगा sum of square due to B और यह आपका कहलाएगा sum of square due to A B interaction effective यह A कि यह 3 sum of squares निकले आए ठीक है अब मुझे find करना होता है next step में एक ठीक हो गया आपका fifth step हो गया यह इस method वाला है ना अब sixth step में आपको find करना होता है sum of square due to error S S E और इसका formula होता है T S S minus बाकि जितने भी sum of square है उनको plus करके T S S में total में से minus कर दो तो S S A plus S S B plus S S A B है ना तो यह T S S S हमारा तो कितना आया था T S S S यह आया 323 minus S S A S S A 208.33 plus S S B 75 यह आया ना 75 plus S S A B 8.33 इसे solve किया minus किया plus plus करकर आके calculation तो यह आ गया आपका 31.34 ओके यह हो गया आपका 6th step ठीक है आगे बढ़ते हैं अब देखिए फिर से एक बार बता दूँ आपको कि basically scene क्या है कि अपने पास data दे रखा है तो मेरे को ना ANOVA table बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा क्या जिस चीज की ज़रुद पढ़ती है वो होते हैं sum of squares बाकी की चीज़ना अनोवा table में find हो जाती है तो sum of square find करने के लिए जो steps है वो आपने देखे ठीक है तो मेरे पास जब सारे हर treatment combination के sum of square आ चुके हैं अब मैं create करूँगा step number 7 में अब मैं create करूँगा भाईया ANOVA table ठीक है ANOVA table क्रीएट करेंगे हम आप ANOVA table का क्या scene है देख लीजिए तो source of variation मेरा है treatment effect treatment effect interaction effect of both treatment और error और बाद में यहां लिख सकते हो हाला कि उसका कोई काम नहीं है total चलिए sum of squares due to a चलो पहले यह देख लेते हैं degree of freedom degree of freedom basically होता है जितनी उसकी value है minus 1 basically यह है बाकी और मैंने इसको ना detail में मैंने पिछली वीडियो में क्योंकि discuss कर दिया है तो मैं सीधे बता देता हूँ इनकी degree of freedom 1 1 और 1 होती है अब ऐसा क्यों है एक बार और मैं short में बता देता हूँ कि total हमारे पास 4 treatment combination है 4 में से हमने 1 minus किया तो बचे 3 हूँ तो यह 3 इन तीनों में distribute हो गई एक हो गया A को distribute एक हो गया B को और एक हो गया A B को ऐसा करके scene है ठीक है चलिए तो यह इन तीनों की एक एक डिग्री ओफ रिडम हो गई इधर total degrees of freedom total observation में से 1 minus कर दो total observation है बारे बारे में से 1 minus किया तो यह बचा 11 है ठीक है अब 11 है यह तीन यह 11 में से 3 minus कर दो तो 11 minus 3 this will become 8 ओके तो यह आपकी आगई degrees of freedom degrees of freedom ensure हो जाईए बिलकुल इस बात में कि A B और A B इनकी 1 1 1 1 ही होगी हर बार ठीक है बाकी total की आप जो भी observations है उसमें से 1 minus कीजिए और फिर उसमें से 3 minus करके आपको error की degree of freedom पता चल जाएगी उसमें कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है जब blocking होती है that means blocks होते है तो block count कर लिए जाते है कितने block हैं और उनकी degree of freedom जितने भी block होते है minus 1 करके निकलाती है थे हमने उपर calculate कर लिए थे 208.33 दिख रहे होंगे आपको मेरे ख्याल में इस्क्रीन में देखे ये ठीक है b का है 75 और a b का है 8.33 ठीक है और error के जो solve हो क्या है 31.34 ओके अब mean sum of square क्या होता है mean sum of square होते है sum of square divided by degree of freedom ठीक है साब 208.33 divided by 1 करोगे तो same lot के आ जाएगा 208.33 ऐसे ही है 75 ऐसे ही है 8.33 इदर 31.34 divided by 8 करना पड़ेगा तो 31.34 divided by 8 यह मैंना किया हुआ नहीं है तो एक मिनट हाँ तो यह हो जाएगा आपका 3.92 ओके यह divide कर लिया अब बात आती है F calculated की तो formula मैं सोच रहा था कि red band से लिखूंगा भूली गया चलिए तो F calculated formula रहता है sum of square due to का भी F निकाल रहे हो जैसे मुझे A का निकालना है for A तो sum of square due to A sorry mean sum of square due to A divided by mean sum of square due to E ठीक है यह formula रहता है तो मुझे निकालना है F calculated निकालना है A के लिए तो mean sum of square A का यानि कि 208.33 divided by mean sum of square error का that means 3.92 तो यह आपका आ जाएगा 53.33 53.15 sorry ऐसे ही इधर आपको निकालना है माली जे A B का तो उसके लिए आप क्या कीजिए MSS A B जो किये 75 divided by error 3.92 यह मैं सीधे लिख रहा हूँ 75 divided by 3.92 यह आ रहा है 19.13 इसी next हो जाएगा 8.33 divided by 3.92 यह आ जाएगा 2.13 इसका निकालने की जोट नहीं है 1 आएगा उसका उसी में डिवाइड करोगे मतलब खेर F calculated निकालने की जोट नहीं है error खुद का खुद से क्या compare करना हाँ तो F calculated आपने A का निकाल लिया जो कि I are 53.15 B का निकाल लिया 19.13 और A B का निकाल लिया 2.13 जब आपने तीनो F calculated निकाल लिये अब बात आती है conclusion की ठीक है तो उसके लिए क्या रहता है कि F tabulated find करना होता है अब जड़ा F tabulated देख लेते हैं क्या चक्कर है कैसे find होगा देखिए तो F tabulated की जो value है वो F की table से F distribution की table से find होगी पहली बात तो ठीक है कैसे find होगी आप एक alpha choose करेंगे और इधर मैंने alpha choose किया हुआ है 0.01 generally 0.01, 0.05, 5%, 1% level of significance इन मैं सही कोई एक select कर लेते हैं बागी numerical में बताएगा आपको कि भी कितनी alpha select करनी है तो अगर नहीं उसमें हो तो अपने हिसाब से 1% या 5% alpha choose कर लीजेगा इसके बाद आती है degrees of freedom तो degree of freedom हम देखते हैं जिसके लिए हमें F tabulated find करना है जिन से compare करने के लिए उसकी degree of freedom और error की तो 1,8 degree of freedom पर हम table में देखेंगे 1,8 degree of freedom पर देखेंगे और 0.01 मैंने इधर लिया हुआ है आपका alpha तो F की table में आप 0.01 alpha बाला देखोगे column और उसमें एक side में 1 देखोगे degree of freedom पहली और दूसरी side में 8 देखोगे तो corresponding tabulated value F की आएगी वो F की आएगी 11.26 और वो काम करेगी आपके A के लिए B के लिए और A भी तीनों के लिए ठीक है क्योंकि तीनों में 1,8 सेम वही है अब क्या रहता है आगे की कहानी सुनिए अगर F की calculated value बड़ी आगई F tabulated से अगर calculated value बड़ी आगई F calculated से तो आपकी जो है वो basically significant रहती है conclusion में आप significant लिखेंगे अभी इसको मैं पूरी line बता दूँगा क्या रहेगी ठीक है और अगर इसका opposite है तो आप non significant लिखेंगे conclusion में तो आप clearly देख पा रहे हैं इधर क्या देख पा रहे हैं आप देख पा रहे हैं कि 53.15 बड़ाए 11.26 से और 19.13 भी बड़ाए 11.26 से तो जो main effect है A और B दोनो significantly different है ठीक है दोनो significant है और जो A भी है interaction effect यह non significant है ठीक है तो यह आपका आजाएगा यह चीज आप किया जाएगी conclusion में तो यह आपका बेसिकली पूरा था कि बही कैसे आपको टू रेस टू दी पावर टू factorial experiment का numerical solve करना है पूरा यह आपका है तो करीब यह आपका seven to eight step eight step यह आप इसको eight step मान सकते हैं इसको conclusion को तो eight step आपका यह process है तो I hope आपको समझ में आया होगा है ना कोई भी चीज जो समझ में नहीं आई हो भाई वो बता दीजेगा कि क्या चीज थी कौन सा step clear नहीं हुआ और आप क्या चाहते हैं कि और किस तरह का numerical कराया जाए वो चीज clear कर दीजेगा तो मैं कोशिश करूँगा हलाकि मैं लेट हो जाता हूं को सब्सक्राइब तो करी लिया होगा आपने तो थेंक यू फॉर वाचिंग आप